तो दोस्तों ये वाली इफेक्ट को मैं बनाना बताऊंगा और एकदम सिंपल सा तरीका है जिससे आप आसानी से भी सीख जाओगे कि इस तरीके के इफेक्ट को कैसे अप्लाई किया जाता है। तो आप किसी भी वीडियो पर इस तरीके के इफेक्ट को इजीली अप्लाई कर सकते हो। जस्ट ये मेरा वीडियो पूरा देख लेना, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले तो आपको अपने फोन में इस alight motion ऐप को ओपन कर लेना है और alight motion ऐप ओपन हो जाने के बाद आपको यहाँ पर से इस प्लस के बटन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको अपनी वीडियो के हिसाब से किसी भी साइज को सेलेक्ट कर लेनी है और उसके बाद आपको नीचे क्रिएट प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है और अभी आपको यहाँ से इस प्लस पर क्लिक करके इस मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर से अपनी किसी भी एक वीडियो को सेलेक्ट कर लेनी है जिस भी वीडियो पर आप इस तरीके का इफेक्ट अप्लाई करने वाले हो। तो गाइस हमने इस वाली वीडियो को सेलेक्ट कर लिया, आप देख सकते हो ये वीडियो एकदम नॉर्मल ही है, तो इसी पर वो इफेक्ट अप्लाई करने वाले हैं। तो सबसे पहले अभी आपको यहाँ से इस वीडियो के शुरुआत में चले आना है और इस प्लस के बटन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ से इस वाले शेप को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इस शेप को अच्छे तरीके से जूम कर लेना है और यहाँ से इस कलर एंड फिल पर क्लिक करके रेड वाले कलर को सेलेक्ट कर लेना है और रेड वाला कलर सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको इस ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी वाले ऑप्शन पर चले जाना है और यहाँ से भी आपको थोड़ा सा नीचे कर देना है। तो इस डिफरेंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके तीसरे नंबर पर सब्सट्रैक्ट वाला ऑप्शन है, तो इस पर भी आपको एक बार क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको एक बार बैक चले जाना है और इस इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ऐड इफेक्ट पर क्लिक कर देना है और इस वक्त आपको सर्च बार में चले जाना है और सर्च बार में जाने के बाद आपको यहाँ पर से कॉपी बैकग्राउंड सर्च करना है। तो दोस्तों आपको कॉपी सर्च करना है, फर्स्ट में ईजिली आपको मिल जाएगा कॉपी बैकग्राउंड। तो इस कॉपी बैकग्राउंड वाले इफेक्ट को आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद इस स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको फिर से इस ऐड इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और फिर से सर्च बार में चले जाना है और इस वक्त आपको गॉसियन ब्लर सर्च करना है। तो जस्ट आपको जी ए you search करना है, फर्स्ट में इजीली आपको मिल जाएगा गॉसियन ब्लर, तो इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद इस स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक कर देना है और अभी आपको फिर से इस ऐड इफेक्ट पर क्लिक कर देना है और सर्च बार में चले जाना है और इस वक्त आपको बॉक्स ब्लर सर्च करना है। तो आप बॉक्स सर्च करोगे तो आपको सेकेंड में ही मिल जाएगा बॉक्स ब्लर, तो इसको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद इस स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक कर देना है। और एक और इफेक्ट आपको सर्च करना है, तो इस इफेक्ट का नाम है एक्सपोजर एंड गामा। तो ई एक्स सर्च करोगे आपको फर्स्ट में ही इजीली मिल जाएगा एक्सपोजर गामा। तो इस एक्सपोजर गामा को आपको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद इस स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक कर देना है। तो भी दोस्तों इस एक्सपोजर गामा पर आपको क्लिक कर देना है और ऊपर में जो एक्सपोजर है इसको आपको सबसे कम कर लेना है। तो इसको minus zero point fifty five percent के आसपास कम कर लेना है और इतना कम कर लेने के बाद आपको डायरेक्ट स्क्रीन पर एक बार टैप कर देना है और यहाँ से इस प्लस के बटन पर क्लिक करके इस वाले शेप को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इस शेप को अच्छे तरीके से जूम कर लेना है और यहाँ से इस कलर एंड फिल पर क्लिक करके व्हाइट कलर को सेलेक्ट कर लेना है। व्हाइट कलर सेलेक्ट हुआ, उसके बाद आपको यहाँ से एक बार बैक चले जाना है और इस ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके थोड़ा सा नीचे कर देना है। तो यहाँ आपको एक कॉन्ट्रैक्ट्स का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से आपको इसको ओवरले कर देना है। ओवरले कर देने के बाद दोस्तों अभी आपकी वीडियो में थोड़ा सा जो है फोर के वाला क्वालिटी अप्लाई हुआ है, तो अभी आपको यहाँ से सबसे नीचे वाले यानी वीडियो वाले लेयर पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ से इस इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको यहाँ से इस ऐड इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके सर्च बार में चले जाना है।
सर्च बार में जाने के बाद अभी आपको यहाँ से चैनल रैंप आरजीबी सर्च करना है, तो आपको फर्स्ट में ही ईजिली मिल जाएगा। तो इसको सेलेक्ट करके इस स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक कर देना है। तो अभी आपको यहाँ पर से चार लाइनें देखने को मिल रही होगी आर जी बी ए। तो अभी आपको यहाँ पर से थर्ड वाले लाइन में से जी को सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको सेकंड वाले लाइन में से वाई को सेलेक्ट कर लेना है। और इतना सेलेक्ट करने के बाद आपको स्क्रीन पर एक बार टैप कर देना है, तो आपकी वीडियो में जो है इफेक्ट अप्लाई हो जाएगी। तो आप देख सकते हो हमारा HDR वाला इफेक्ट अप्लाई हो चुका है। तो देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, लेकिन एक्सपोर्ट होने के बाद मैं इसका रिजल्ट दिखाने वाला हूँ। तो इससे पहले हम अपनी पूरी वीडियो पर इफेक्ट अप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ से आपको सभी लेयर को मार्क कर लेना है और उसके बाद आपको वीडियो के सबसे अंत में चले जाना है और उसके बाद आपको इस वाले निशान पर क्लिक कर देना है। इससे आपकी इफेक्ट जो है पूरी वीडियो में अप्लाई हो जाएगी। अब इस वीडियो को सेव करने के लिए ऊपर में जो निशान देख रहा है उस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से इस एक्सपोर्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना, आपकी वीडियो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों लास्ट में रिजल्ट देख के जाना कि कैसा है हमारा रिजल्ट। तो मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।